नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Khoj Khabar कार्यक्रम। आज मैं बात करूंगी एक मुल्क में बसने वाले दो भारत की दो तस्वीरों के बारे में। किस तरह से हमारे प्यारे भारत में दो तरह के कानून चल रहे हैं, दो तरह की तस्वीरें हैं जो हमारे आपके सामने तकरीबन अब तो रोज ही आ रही हैं। बस दिक्कत यह है कि हम एक कड़ी से दूसरी कड़ी को जोड़ नहीं पा रहे हैं शायद। सबसे पहले देश की राजधानी दिल्ली, दिल्ली में चल रही आम आदमी पार्टी की सरकार। यहाँ पर आम आदमी पार्टी की सरकार, उनके जो उप मुख्यमंत्री हैं Manish Sisodia, उनके ऊपर जिस तरह से CBI का छापा पड़ा, जिस तरह से सारी चीज़ें हुई, जिस तरह से जो आबकारी नीति पर निशाना साधा था भाजपा ने, वह जिस तरह से मूर्त रूप में आया, उसका जिस्ट जो Manish Sisodia के हिसाब से सामने आया है वह बहुत अहम है। उन्होंने साफ तौर पे कहा कि उन्हें भाजपा से यह सिग्नल मिले थे, यह संदेश आया था कि वह भाजपा में शामिल हो जाएं और सारे मामले वापस ले लिए जाएंगे। उन्होंने, Manish Sisodia जो इस समय दिल्ली में उप मुख्यमंत्री हैं, वह ऑन रिकॉर्ड कहते हैं कि यह सब कुछ आम आदमी पार्टी की सरकार को गिराने, उसे दो फाड़ करने के लिए किया गया। इसमें सच कितना है, झूठ कितना, यह अलग बात है। लेकिन भारतीय लोकतंत्र इस समय जिस तरह से CBI, ED के भरोसे चल रहा है, जिस तरह से हमने देखा कि महाराष्ट्र की पूरी की पूरी सरकार ED ऑपरेशन से पूरी तरह से पलट गई, एक मुख्यमंत्री चले गए, दूसरे मुख्यमंत्री आ गए, भाजपा ने कमान संभाल ली। ऐसे में जो दिल्ली के उप मुख्यमंत्री बोल रहे हैं उनकी बात में दम लगता है। कम से कम एक बात तो साफ है कि जिस तरह से विपक्ष की सरकारों को कमजोर या निशाने पर लेने का काम तमाम जांच एजेंसियां कर रही हैं, उससे मकसद विपक्ष मुक्त भारत का है। तो एक तरफ तो ये तस्वीर हमारे सामने है जहां पर विपक्ष को अलग अलग मोर्चों पे उनकी सरकारों को घेरा जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ जो तस्वीरें हमें दिखाई दे रही हैं, जो खबरें आ रही हैं, वो अलग ढंग की परेशानी पैदा करती हैं। हम सब ने देखा है कि भारत में किस तरह से भीड़ जुटती है, Lynching करती है, यानी पीट पीट कर मार डालती है। यह सब हमने देखा, नए भारत का नया नॉर्मल देखा हमने। लेकिन अब देखिए जो ये तस्वीर आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, यह भीड़ जुटी है एक अपराधी के समर्थन में। अपराधियों के समर्थन में नंगा नाच करती यह भीड़ अपराधी Shrikant Tyagi के पक्ष में खड़ी हुई है। और जिस तरह के भाषण, जिस तरह की बातचीत है, उसमें बहुत डराने वाला सच ये है कि भारत किस तरह से मध्ययुगीन बर्बरता, जो कबीलाई मानसिकता की पूरी की पूरी सोच होती है, जहां पर एक तरफ बलात्कारी को कहा जाता है कि वह चूंकि ब्राह्मण है इसलिए वह पवित्र है, वह बलात्कार नहीं कर सकता, वहीं दूसरी तरफ जब एक दलित बच्चे की हत्या होती है तब मारने वाले व्यक्ति का जो टीचर है उसकी जाति के पक्ष में लोग खड़े होते हैं। ठीक उसी तरह से ये जो बड़ी तस्वीर आपको दिखाई दे रही है, यह एक अपराधी के पक्ष में खड़ी हुई है। दरअसल यह नए न्यू इंडिया की तस्वीर है, जिस न्यू इंडिया के बारे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार बोलते हैं। डराने की बात यह है कि यह नया इंडिया मनुवादी है, महिलाओं के खिलाफ खड़ा हुआ है। ये जो भीड़ है, यह भीड़ किसी को देखकर नहीं हमला करती है। यह भीड़ हम तक, आप तक, सब तक कभी भी पहुंच सकती है और इसका बाल बाका नहीं होता। आइए देखिए इस चेहरे को, शायद आप जानते हो, इनकी ख्याति बहुत दूर दूर तक है। यह राजस्थान के भाजपा नेता हैं, पूर्व विधायक हैं ज्ञानदेव आहूजा। यह गोविंदगढ़ में पहुंचे थे, वहां एक सांप्रदायिक घटना हुई थी जिसके शिकार परिवार से मिलने गए थे। और देखिए कैमरे पर यह क्या कहते हैं। बगल में बैठे व्यक्ति से जो इन्होंने कहा वह चौंकाने वाला तो हो सकता है, लेकिन बाद में जिस तरह से इन्होंने कहा कि जिस तरह से इन्होंने हत्याओं की बात की, उसको जस्टिफाई किया, उससे इनका पूरा का पूरा रुझान, पूरी की पूरी दृष्टि समाज के बारे में, देश के बारे में, देश के कानून के बारे में बिल्कुल साफ हो जाती है।
नहीं, अब तक तो 5 हमने मारे हैं मोदी जी, अब तक तो 5 हमने मारे हैं। चाहे लावणी में मारा और चाहे बहरोड में मारा, चाहे बीदुका में मारा, अब तक तो 5 हमने मारे हैं। ये इस एरिया में पहली बार हुआ है कि उन्होंने मारा है। मतलब अब तक तो हमारे लोगों ने, मैंने खुलम खुला छूट दे रखी है कार्यकर्ताओं को, मारो सालों को जो किसी को तुम तस्करी करें, खुलम खुला छूट दे रखी है। वो बरी भी करवाएंगे, जमानत भी करवा दी। आंदोलन चलाने वाले चलाते हैं, आंदोलन का रूपरेखा तैयार करनी पड़ती है।
आइए मैं सुनाती हूं इनका ट्रांसक्रिप्ट, यानी जो इन्होंने वीडियो में कहा साफ साफ। पंडित जी, अब तक तो 5 हमने मारे हैं, लावंडी में मारा, चाहे बहरोड में मारा, चाहे एक जगह का नाम लेते हैं जो सुनाई नहीं देता। अब तक तो 5 मारे हैं। इस एरिया में पहली बार हुआ है कि उन्होंने मारा।
अब यह देखिए, ये जो मारने की बात कह रहे हैं, हम आपको बता दें कि बहरोड में रकबर को मारा था 2018 में, उनकी Lynching हुई थी। बहरोड में 2017 में पहलू खान की Lynching हुई थी। और ये दोनों ही Lynching या इस तरह की तमाम जो Lynching हुई हैं इस पूरे इलाके में, वह सब गौकशी के नाम पर, यानी गाय की हत्या के नाम पर मुसलमानों को निशाने पर लेकर उनकी Lynching की गई। आइए आगे सुनते हैं जो इन्होंने कहा। इन्होंने कहा, मैंने खुल्लम खुल्ला छूट दे रखी है कार्यकर्ताओं को कि मारो। इसके बाद वह गाली देते हैं, बरी करवाएंगे, जमानत भी करवाएंगे। अब आप देखिए, यह नया इंडिया है, नया भारत है, जहां पर खुलेआम भाजपा का एक नेता बोलता है कि आप मारो, हम बरी करवाएंगे, हम जमानत करवाएंगे। अब आप इस बयान को जोड़ के देखिए जो हुआ गुजरात में 2002 कारनेज जो हुआ था, जनसंहार हुआ था, उसकी जो शिकार, सामूहिक बलात्कार की शिकार बिल्किस बानो के केस में, उनके केस में 11 हत्यारों, बलात्कारियों को जो साजिशकर्ता थे, उनको जो आजीवन कारावास की सजा मिली थी, उन्हें किस तरह से 15 अगस्त को तो बरी किया ही गया। क्या इसका सीधा लिंक इसी सोच के साथ है? क्योंकि ये महज इत्तेफाक नहीं है कि 2008 से ये तमाम अपराधी, जो 11 अपराधी हैं, ये जो सजा पाए अपराधी हैं, जो जेल में बंद थे, इनके बारे में जो जानकारी बाहर आई है वह बता रही है कि किस तरह से इन 14 सालों में इनमें से कई छोटे बड़े फंक्शंस के नाम पर, छोटी मोटी बीमारियों के नाम पर एक के बाद एक पैरोल पर या अस्थायी जमानत पर बाहर आते जाते रहे। बहुत ही नॉर्मल नेचुरल लाइफ इनकी चलती रही। मिसाल के तौर पर देखिए, यह अपराधी राधेश्याम शाह, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में रिहाई की अर्जी डाली थी, उनके बारे में जो ब्यौरा है जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है कि किस तरह से वो 29 जनवरी 2022 से लेकर 30 मार्च यानी 60 दिन तक पैरोल पर बाहर थे। और इसी तरह से बाकी अपराधी भी, कोई मां के ऑपरेशन के नाम पर, कोई गृह प्रवेश के नाम पर, कोई शादी के नाम पर बहुत ही आराम से जेल के भीतर बाहर करता रहा। क्या यह प्रिविलेज, यह सुविधा सभी के लिए है? क्या भारत में जहां एक ही कानून चल रहा है, एक ही कॉन्स्टिट्यूशन है जो हमें रूल कर रहा है, वह सबके लिए यही रियायत, यही आवाजाही जेल से अंदर बाहर की कर रहा है? हम सब जानते हैं ऐसा नहीं है, क्योंकि ठीक इसी समय आपको याद आएगा कि किस तरह से भीमा कोरेगांव मामले में वहां पर स्टेन स्वामी जो लगातार गिड़गिड़ा रहे थे, अपील कर रहे थे, जिनकी तबीयत बहुत खराब थी, 84 साल के इस बुजुर्ग को ना तो पैरोल मिली, ना तो जमानत मिली, ना मेडिकल लीव मिली, कुछ नहीं मिला। अंततः वह मारे गए। या सिद्दीक कप्पन जो गिरफ्तार हैं हाथरस कॉन्स्पिरेसी मामले में, उनके मामले में भी कहीं से जमानत नहीं होती, कहीं से कोई रियायत नहीं मिलती। सवाल बहुत सीधा सा है कि एक भारत में ये जो दो नियम चल रहे हैं, यह हर भारतीय नागरिक के लिए जो रसूख वाला नहीं है या हत्यारी सोच वाला नहीं है, उसके लिए मुश्किल पेश कर रहा है। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि जिन राज्यों में चुनाव होने हैं या जहां पर विपक्ष की सरकारें चल रही हैं, वहां पर अलग-अलग ढंग से सरकारें या प्रशासन निशाने पर है। राजस्थान उबल रहा है, एक के बाद एक जिस तरह से घटनाएं वहां पे घटित हो रही हैं, वह निश्चित तौर पर कांग्रेस सरकार को गहरे संकट में डालने वाली हैं। जिस तरह से Tonk जिले के लालवाड़ी गांव में गौ हत्या के बाद सांप्रदायिक तत्वों ने खुले आम जो तांडव मचाया, मस्जिदों पर हमला किया, एक एक घर की तलाशी ली, लोगों को मारा पीटा, सब कुछ तकरीबन पुलिस के सामने किया गया। ये जो सारे वीडियो हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं, यह अपने आप में रोंगटे खड़े करने वाले हैं, क्योंकि इनसे पता चल रहा है कि जो नफरती एजेंडा फैलाने वाले लोग हैं, इनको कानून रोकने की स्थिति में आज की तारीख में नहीं है। और शायद ये जो Lynching मॉब है, यह जो भीड़ है जो घरों को तहस नहस कर रही है, मस्जिदों को तोड़ रही है, जबकि गौकशी के मामले में केस दर्ज होता है, गिरफ्तारी होती है, सब कुछ होता है, कानून है, लेकिन यहाँ पर कुछ लोग हैं जो कानून से ऊपर हैं और वही सब कुछ निर्धारित कर रहे हैं। यह तस्वीर भारतीय लोकतंत्र के लिए बहुत खतरनाक है। आइए इसी भारत की कुछ और तस्वीरें देखते हैं। यह तस्वीर है सत्यपाल मलिक की। ये मेघालय के राज्यपाल हैं और एक के बाद एक जिस तरह के बयान देते हैं, निश्चित तौर पर वह मोदी सरकार के लिए गहरी परेशानी वाले सवाल हैं। लेकिन अभी तक यह मेघालय के राज्यपाल बने हुए हैं। इन्होंने जो स्टेटमेंट दिया, जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, वह बहुत अहम है और जिस तरह से उसे जोड़ा इन्होंने मोदी सरकार के बिजनेस इंटरेस्ट से, वह भी अपने आप में बहुत कुछ कहने वाला है। इन्होंने कहा कि यह सरकार किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य इसलिए नहीं दे पा रही क्योंकि मोदी जी के दोस्त अडानी ऐसा नहीं चाहते हैं।
अब आप देखिए, जो किसानों का आंदोलन इतने लंबे समय तक चला और जिस पर विचार करने के लिए, जिसे आगे बढ़ाने के लिए उत्तर प्रदेश के लखीमपुर में 72 घंटे का किसानों ने आंदोलन किया, धरना दिया। वहां से जो बुनियादी मांग उठी है, वह मांग उठी कि न्यूनतम समर्थन मूल्य तुरंत लागू किया जाए। जिस तरह से जो आंदोलन की मांग रही थी, इतना लंबा जो आंदोलन चला था एक साल से अधिक समय तक, उसने कुछ एजेंडे रखे थे जो सरकार ने उस समय माने थे, उन सब की अनदेखी हो रही थी। ऐसे में किसानों का सड़क पर उतरना, दोबारा संगठित होना बहुत लाजमी है। न्यूनतम समर्थन मूल्य किसानों के लिए और हमारे आपके लिए क्या मायने रखता है, इसकी छोटी सी मिसाल आपके सामने पेश है। क्योंकि हम जो लहसुन खाते हैं, जो प्याज खाते हैं, हम जो निर्मला सीतारमन की कैटेगरी में नहीं है, देश की वित्त मंत्री जो संसद में कहती हैं कि वो लहसुन प्याज नहीं खाती हैं, इसलिए उन्हें पता ही नहीं कि कितना महंगा हो गया। निर्मला जी, ध्यान से सुनिए, ध्यान से देखिए इस वीडियो को। इस वीडियो में लहसुन उगाने वाले किसान बोरी बोरी में भरकर लहसुन को नदी में फेंक रहे हैं। वजह यह कि 1 किलो लहसुन 45 पैसे में खरीदा जा रहा है। हम सब आप 30 रुपए पाव, 40 रुपए पाव लहसुन शहरों में खरीद रहे हैं, लेकिन किसान को जो उसकी कीमत मिल रही है वह 45 पैसे है। यह जो आक्रोश है किसानों का, इस आक्रोश को किस तरह से आगे किसान आंदोलन बढ़ाएगा, आज का सबसे बड़ा सवाल ये है। एक तरफ किसान दोबारा से अपनी मांगों को लेकर आंदोलन करने के लिए तैयारी कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस, जो प्रमुख विपक्षी पार्टी है, जो जीने और मरने का सबसे बड़ा संकट झेल रही है, उसने घोषणा की कि वह 7 सितंबर से भारत जोड़ो यात्रा शुरू करेगी। और इस क्रम में उसने तमाम सिविल सोसाइटी, तमाम आंदोलनों, संगठनों के लोगों को बुलाया, उनकी राय जानने की कोशिश की, ताकि बड़े पैमाने पर भारत को जोड़ने वाली इस यात्रा में उन्हें उनका समर्थन मिल पाए। सवाल यहाँ बहुत साफ है कि जिस समय लोकतंत्र पर हमला इतना तीखा, इतना शार्प है, उसमें जो तमाम कड़ियां हैं जो भारत को दूसरे भारत से बचाने की कोशिश कर रही हैं, नफ़रती भारत से बचाने की कोशिश कर रही हैं, शायद उनका साथ आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि तभी लोकतंत्र और कॉन्स्टिट्यूशन बच पाएगा। शुक्रिया।